नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, झाड़ू एक ऐसी वस्तु है जो हर घर में पाई जाती है, जो हमारे घरों से मलिनता और गंदगी को बाहर करती है। ये हम सभी जानते हैं कि जिन घरों में स्वच्छता होती है, उन घरों में माँ लक्ष्मी का वास होता है। इसलिए झाड़ू को माँ लक्ष्मी के प्रतीक के रूप में देखा जाता है। पर कुछ ही लोग ये जानते हैं कि झाड़ू के सही इस्तेमाल से माँ लक्ष्मी को प्रसन्न किया जा सकता है। आज हम आपको वास्तुशास्त्र में बताई गई झाड़ू से जुड़ी कुछ ऐसी रहस्यमयी बातें बताएंगे। अगर आपके घरों में धन नहीं ठहरता, क्लेश बढ़ता जा रहा है, नकारात्मकता का माहौल रहता है, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और जानिए ऐसी कौन सी गलतियां हैं जो आपको जल्द से जल्द सुधारनी चाहिए। कई बार हम जाने अनजाने में कुछ ऐसे कार्य करते हैं जिनसे माँ लक्ष्मी हमसे रुष्ट हो जाती है, जिसकी वजह से हमारे जीवन पर उसके दुष्परिणाम देखने को मिलते हैं। अगर हम समय रहते उन कृत्यों को जान ले और उनको सुधार ले तो आपके घर में भी धन, वैभव, सुख, समृद्धि और सकारात्मक ऊर्जा का आरंभ होना शुरू हो जाता है। तो आइए जान लेते हैं झाड़ू से जुड़े कुछ ऐसे रहस्य जो आपके लिए बहुत लाभदायी बन सकते हैं। पर उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आप ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी वाले वीडियो देख सके। सबसे पहली बात, झाड़ू को कभी भी खुला मत रहने दीजिए। जिस प्रकार हम अपने धन को सदैव छुपाकर और संभाल कर रखते हैं, उन्हें लोगों की नजरों से दूर रखते हैं, ठीक उसी प्रकार झाड़ू भी धन की देवी माँ लक्ष्मी का प्रतीक है। इसलिए झाड़ू को सदैव पराये लोगों की नजर से छुपाकर किसी ऐसे स्थान पर रखे जहां कोई झाड़ू को न देख पाए। इससे आपके घर की बरकत आपके घर में रहती है और बाहरी कोई बुरी नजर उसे नुकसान नहीं पहुंचा पाती। दूसरी बात, नकारात्मकता को दूर करने के लिए अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके घर में क्लेश, नकारात्मक ऊर्जा, बुरी नजर जैसे कोई टोटके हो रहे हैं, तो इसका सरल उपाय यह है कि रात के समय झाड़ू को अपने मुख्य द्वार के सामने रख दे। इससे नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश नहीं कर पाएगी। किंतु झाड़ू पुरानी, टूटी हुई, बहुत ज्यादा घिसी हुई या गीली होनी नहीं चाहिए। इससे उल्टा असर भी हो सकता है और नकारात्मकता भी बढ़ सकती है। घर में झाड़ू समय समय पर बदलते रहना चाहिए। पुरानी और टूटी हुई झाड़ू से आपके घर की हालत भी बिखरना शुरू हो जाती है। यह एक छोटा सा उपाय यह है कि झाड़ू को हमेशा शनिवार के दिन खरीदना चाहिए या नया झाड़ू शनिवार के दिन ही इस्तेमाल करें। ये बहुत ही शुभ माना गया है। तीसरी बात, झाड़ू लगाने का सही समय। अगर आप झाड़ू को सुबह इस्तेमाल करें, जिससे रात की जितनी भी निगेटिव एनर्जी होती है वो बाहर निकल जाती है और घर में सुख समृद्धि आती है। किंतु संध्या के समय झाड़ू का प्रयोग ना करें, इससे घर में आई सुमति भी घर से दूर चली जाती है। अगर आपके घर में कोई शुभ प्रसंग, खुशखबरी या कोई व्यक्ति अच्छे काम के लिए घर से बाहर जा रहा हो तो उस वक्त कृपया झाड़ू का प्रयोग ना करें। इससे शुभ कार्य में अड़चन आ सकती है। साथ ही झाड़ू को खड़ा करके भी ना रखें, इससे निगेटिविटी घर में जल्दी प्रवेश करती है। चौथी बात, झाड़ू को किस दिशा में रखना उत्तम माना गया है? दोस्तों, झाड़ू को हमेशा घर में पश्चिम दिशा की तरफ मुख करके रखना चाहिए, पर ध्यान रहे अगर रसोई घर या अनाज घर या जहाँ पर आप रसोई खाते हैं तो वह कमरा या जगह पश्चिम दिशा में ही क्यों न हो, वहाँ पर झाड़ू कभी ना रखे। पश्चिम दिशा झाड़ू के लिए सबसे उत्तम है, उससे वास्तु दोष कम हो जाता है। पर ध्यान रहे, खाने या रसोई की चीजों से झाड़ू को दूर ही रहने दे, इससे अन्न का अपमान होता है और माँ अन्नपूर्णा क्रोधित हो जाती है। पांचवी बात, झाड़ू किसी से उधार ना ले। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि कभी भी किसी और का झाड़ू उधार ना ले या अपने घर में उस झाड़ू से पोछा न लगाए। ये दूसरों के घर की मुसीबत और नकारात्मक ऊर्जा को आपके घर में लाने के समान हो जाएगा। कृपया इस बात का जरूर ध्यान रखें कि आपके घर का झाड़ू आप खुद खरीदे और किसी और को इस्तेमाल करने के लिए भी ना दे। और अगर कोई व्यक्ति आपको झाड़ू खरीद कर देने की जिद करे तो समझ जाइए कि उसमें जरूर कोई नकारात्मक ऊर्जा का वास हो सकता है। ऐसी चीजों से बचने के लिए किसी के घर या पैसों का झाड़ू कभी ना ले। और एक छोटा सा सुझाव, झाड़ू खरीदने के बाद पहले थोड़ा सिंदूर जमीन पर डालकर उसे साफ कर ले और फिर उससे बाकी घर की सफाई करे। इससे घर में शुद्धता बनी रहेगी। दोस्तों, उम्मीद है आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी। ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट में जय माँ लक्ष्मी लिखना ना भूलें। धन्यवाद।